NCB ने Mumbai के जिस rave party पर छापा मारा, वहां से Shahrukh Khan के बेटे Aryan Khan को भी हिरासत में लिया गया। Aryan Khan ने पूछताछ में बताया कि उन्होंने इस पार्टी के लिए किसी भी तरह की कोई पेमेंट नहीं की है। उनके नाम पर मेहमानों को वहां बुलाया गया था। Mumbai से गोवा जा रहे एक लग्जरी क्रूज में ड्रग्स पार्टी हो रही थी, जिस पर बीच में ही NCB की टीम ने धावा बोल दिया। पार्टी में बॉलीवुड स्टार Shahrukh Khan के बेटे आर्यन का भी नाम सामने आया है। उनसे NCB की टीम पूछताछ कर रही है, जबकि आठ लोगों को इस केस में गिरफ्तार किया गया है। NCB Mumbai के जोनल डायरेक्टर समीर वानखेड़े ने आर्यन से पूछताछ की पुष्टि की है। उन्होंने बताया कि जिन लोगों से पूछताछ की जा रही है, उनमें Shahrukh Khan के बेटे आर्यन भी शामिल हैं। वानखेड़े ने यह भी बताया कि अब तक आर्यन को गिरफ्तार नहीं किया गया है। पूछताछ के दौरान Shahrukh Khan के बेटे आर्यन का कहना है कि उन्होंने पार्टी में शामिल होने के लिए किसी तरह का भुगतान नहीं किया था, उन्हें गेस्ट के तौर पर बुलाया गया था। सूत्रों के मुताबिक आर्यन ने दावा किया है कि पार्टी में उनके नाम पर कई लोगों को बुलाया गया था। पार्टी में क्या होने वाला था, उन्हें इसकी जानकारी नहीं थी। हालांकि NCB के अधिकारियों ने Shahrukh Khan के बेटे आर्यन का मोबाइल जब्त कर लिया है और उनके चैट्स खंगाले जा रहे हैं, जिससे rave party में आर्यन की भूमिका साफ हो सके। NCB की छापेमारी में अब तक आठ नाम सामने आए हैं। इसमें Shahrukh Khan के बेटे Aryan Khan भी शामिल हैं। NCB Mumbai निदेशक समीर वानखेड़े का कहना है कि Aryan Khan के अलावा Arbaaz Merchant, Munmun Dhamecha, नुपुर सारिका, सामित सिंह, मोहक जायसवाल, विक्रांत चोकर, गोमित चोपड़ा भी शामिल हैं।